नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्विल डिजाइन में आज के इस वीडियो में हम कर्ब लेंग के प्रोसीजर और इसके डिजाइन प्रोसीजर के बारे में डिस्कस करेंगे और साती सात, इसका on-site लेंग किस प्रकार से किया जाता है और क्या क्या parameter इसमें यूज किया जाते हैं और इसका क्या मेतू है तो सारा कुछ इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो वीडियो को बिना स्कीप किये अन्तर तक पूरा देखिए चलिए वीडियो शुरू करते हैं जनरली करब को हाईवे कर्स्ट्रक्शन में एक बेरियर के रूप में यूज किया जाता है और साथ ये डीवियम के एज को प्रोटेक्ट भी करता है और दो लेंग को डिस्टिब्यूट भी करता है तो हम देखने वाले हैं कि इसका लेंग किस परकार से करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसका लेंग चल रहा है और मैं आपको बता दू यहाँ पे जो लेंग में यूज किया जाना वाला कोड है वो 5758-1984 है इसके अकोर्डिंग इस कर्व को डिजाइन किया गया है आप पिक्चर में देख सकते हो कि यहाँ पे इसका सेक्षन किस परकार से है और यहाँ पे देखिए सबसे पहले कर्ब की लेइंग के लिए M10 कॉंक्रीट का बेड बनाया जाता है इस बेड के ऊपर यह सेंसर्ड कर्ब लेइंग मसीन से यहाँ पे concrete किया जाता है और इसमें देखिए mold लगा हुआ है जो कि L से provide करता है यहाँ पे L से provide करने का सबसे main reason यह है कि बारिश के दिनों में यहाँ पे water का flow काफी smoothly होगा और यहाँ पे इसमें gapping भी दी गई है प्रतियक 20 मीटर पे यहाँ पे gaping provide की गई है इस gap के जरिए एक shoot और flume बनाया जाएगा उस flume से जो total इस pavement का water होगा और shoot के मादियम से नीचे toe drain में चला जाएगा तो देखिए आप देख सकते हो कि यहाँ पे इस wire पे इसके sensor का attachment किया जा रहा है और इस sensor के basis पे यह अपना level जो है set करता है और अपना laying करता है तो यहाँ पे use किया जाने वाला concrete M20 grade का है और एक special concrete है जो जल्दी set होता है क्योंकि यहाँ पे हम कोई भी परकार का setting provide नहीं करते हैं तो यहाँ पे इसी लिए इसा concrete use किया जाता है जो जल्दी set हो जाए और इसका proper shape बने तो concrete हूपर में डालने से पहले यहाँ पे इसकी shoot को proper लिवास किया जाता है ताकि कोई deleterious material इसमें ना चला जाए और proper smoothness और void free surface के लिए यहाँ पे grading proper किया जाता है साथ ही साथ इस transit mixer में agitating pride की जाती है जिसे की इसकी workability proper बनी रहे यहाँ पे यह भी दियान रखा जाता है कि concrete का falling height एक मिटर से जादा नहीं होना चाहिए otherwise it will produce the segregations आप comment में लिखके बताए कि concrete के setting time को कम करने के लिए कौन सा एड्मिक्चर यूज किया जाता है इस कार्ब लेंग मसीन में self attest vibration system होता है जो कि इसको smooth vibration provide करता जाता है जिससे कि इसका surface जल्ली सेट हो जाता है तब देख सकते हो कि यहाँ पे जो पूराना laying किया हुआ था और यहाँ पे नया laying start किया जा रहा है तो बीच में जो gap बनता है उसको manually concrete डाल के properly match किया जाता है यह एक low barrier L-shaped curve है जो की 10 cm इसका ठिकने से और साथ इसका width 600 mm है तो देखिए यहाँ पे इसको थोड़ा support provide किया जा रहा है जिससे कि concrete का pouring properly हो और side से इसका smoothness बना रहे है यहाँ पे ऐसा भी नहीं है कि यहाँ पे इसको settling provide किया जाए क्योंकि यहाँ पे जो concrete का property यूज किया जा रहा है तो उसके according जो concrete है वो जल्दी set हो जा रहा है इसका initial settling time बहुत दी कम है कर्ब का gradient according to the IS code 110 रखा जाता है बट इसको existing dbm के gradient से भी बनाया जा सकता है तो जितना gradient dbm का है उसी gradient के according इस कर्ब को design किया जाता है इस कर्ब का gradient इसमें लगे sensor के दोवारा maintain किया जाता है तो अब देख सकते हो कि यहाँ पे इसका sloping height gradually बढ़ रहा है एक बार laying करने के बाद यहाँ पे proper smoothness provide की जाती है और इसको properly main power की health से इसको smoothness दी जाती है concrete के final set होने के 24 साथ बाद यहाँ पे groove cutting machine से परतियक 5 meter के interval पे groove का cut किया जाता है जिससे की इसमें crack develop ना हो तो यह देखिए according to the IRC SP42 परतियक 20 meter interval पे shoe train के लिए gaping provide की जाती है after the laying 14 days तक इसका curing किया जाता है और curing के लिए यहाँ पे gunny bags और साथ इसाथ curing compound का यूज किया जाता है चलिए इस वीडियो में इतना ही वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर लिख के बताए अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले और bell icon गो प्रेस करना ना बूले ताकि मेरे latest वीडियो की notification आप तक जल्द पहुंच सके और आपको अगर Delhi Mumbai Express के इस package के बारे में update वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल को widget कर सकते हो वहाँ पे मैंने इस package की starting से लेके अभी तक के face तक की मैंने काफी वीडियो upload कर रखी है तो आप चैनल पे जाके देख सकते हो Again, thanks for watching, have a nice day